नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Searchanzarg में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि 15 से बीस हज़ार की रेंज में आपको 5G smartphone, अच्छे स्पीड वाला smartphone कौन-कौन सा है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। 5G, अ, टॉप 5G बताने वाला हूं जो रनिंग में सबसे ज़्यादा, अ, सेल किया जा चुका है 2023 में। इसी साल सेल होने वाले लगभग 2 करोड़ फ़ोन से ज़्यादा सेल हुए हैं, उसी में से हम चुन के आपके लिए लाए हैं टॉप 5 smartphone 5G। आइए जानते हैं। वैसे तो smartphone आपको तेरह चौदह हज़ार में भी मिल जाता है, लेकिन उसमें आपको जिस तरह से, अ, जो I Q का फ़ोन आता है वो तेरह हज़ार कुछ रुपए में मिल जाता है, लेकिन वो smartphone सिर्फ कहने का 5G है, आपको 5G speed उतना ज़्यादा नहीं मिलता। 5G का मतलब है बैंड भी सपोर्ट करना चाहिए, जो बैंड पे आपको इंटरनेट प्रोवाइड कराने वाला है, 5G band, अ, 13 बैंड, अ, जो है 12 बैंड, ये सभी चीज़ सपोर्ट करना चाहिए। 5G का मतलब ऑल बैंड सपोर्ट करने वाला मोबाइल आपको लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप 5G speed चलाना चाहते हैं, one G, one G B per second के हिसाब से डाउनलोड होता है, अगर एक जी बी का फिल्म है तो वो एक सेकंड में डाउनलोड होना चाहिए। अगर वैसा है तो आपको अच्छे बैंड वाला, अ, हम आपको बताने जा रहे हैं top 5 smartphone.
पड़ता है।
Top 5 smart तो रेडमी का जो फ़ोन है वो रेडमी, रेडमी आपको 12 प्रो जो आया है वो smartphone बहुत ही बेहतरीन है। मैंने उसे यूज़ भी किया है और मैंने फाइनेंस पे लिया था, उसे यूज़ करने के बाद जो है मैं उसे अपने फ्रेंड को फिर सेल कर दिया था। आइए जानते हैं उसकी कमियां क्या, खूबी क्या है और उसके बारे में जानकारी चाहिए और भी जानते हैं। हम आपको बता दें कि उसका स्नैपड्रैगन जो उसमें दिया गया है, सबसे बड़ी बात है चिपसेट होना ज़रूरी, अच्छा चिपसेट होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आज के ज़माने में सबसे इस, जो, अ, पॉपुलर, अ, जो है चिपसेट चल रहा है वो स्नैपड्रैगन चल रहा है। सेकंड नंबर पे जो है मीडियाटेक का आ रहा है, उसके बाद सैमसंग जो भी है, सोनी वगैरह जो भी आ रहा है वो सभी चल रहा है। लेकिन अभी जो चिपसेट में है सबसे ज़्यादा स्नैपड्रैगन का ज़्यादातर टेक्नोलॉजी है। अब आइए जानते हैं स्नैपड्रैगन का जो इसमें दिया गया है वो फोर्थ जनरेशन दिया गया है। स्नैपड्रैगन का एच डी जो इसमें स्नैपड्रैगन का चिपसेट दिया गया है, सी एच I chipset जो दिया गया है वो स्नैपड्रैगन का फोर्थ जनरेशन है, फोर्थ जनरेशन फर्स्ट। तो, अ, फोर्थ जनरेशन जो है वो स्नैपड्रैगन का फर्स्ट ऐसा जनरेशन है जो अभी तक कोई मोबाइल में दिया ही नहीं गया हो अभी तक। फ-, जो रेडमी 12 प्रो है अब तक का सबसे, अ, जो है लेटेस्ट फोर्थ जनरेशन वाला मोबाइल दिया गया है, उसमें, अ, स्नैपड्रैगन चिपसेट दिया गया है। अब आइए दूसरे नंबर पे बात करते हैं और इसका जो कैमरा, इसका कैमरा के भी बारे में बात कर लेते हैं। कैमरा जो है इसका कैमरा आपको फ्रंट कैमरा आपको 13 मेगापिक्सल का मिल जाएगा और जो बैक कैमरा है वो आपको 64 मेगापिक्सल और 108 मेगापिक्सल का 64, अ, एम पी और 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। इसमें एक और है जो आपको 200 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। जो अगर, अ, जो, अ, इसमें जो स्टोरेज है, स्टोरेज में एक सौ अट्ठाईस जी बी का अगर आप लेते हैं तो आपको एक सौ आठ, एक सौ चौंसठ, अ, जी बी का मिलेगा, अ, ये एम पी मेगापिक्सल कैमरा मिलेगा। वहीं अगर आप, अ, दो सौ, अ, जो है अड़सठ वाला लेते हैं आप तो आपको 200 मेगापिक्सल का प्रोवाइड कराया जाएगा। इसकी जो बैटरी कैपेसिटी है, बैटरी भी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, इसकी बैटरी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, एम एच की बैटरी कैपेसिटी है। लगभग 2 से 3 दिन चल जाता है, मतलब कि अगर आप ज़्यादा फिल्म नहीं देखेंगे तो आपको 2 से 3 दिन ये चल जाएगा। अब आइए जानते हैं कि इसका जो, अ, कैमरा क्वालिटी है, कैमरा क्वालिटी कैसा है। भाई मैं देखा हूँ कैमरा क्वालिटी आपको 15 से बीस हज़ार की रेंज में जो है, बीस हज़ार की रेंज में आपको 18,000 में दे रहा है ये फ़ोन। तो कैमरा क्वालिटी ठीक ठाक है, मतलब कि अगर आप यूट्यूबर हैं, यूट्यूब पे वीडियो बनाना चाहते हैं तो ये मोबाइल, अ, ले सकते हैं। और जहाँ तक गेमिंग की बात की जाए तो गेमिंग वालों के लिए, वो गेमिंग वालों के लिए उतना ज़्यादा खास नहीं है। वहीं अगर रैम की बात की जाए, इसका जो रैम है वो आठ जी बी प्लस चार जी बी दिया गया है एक्सटर्नल, यानी बारह जी बी आपको मिल जाएगा। पहले तीन जी बी हुआ करता था, लेकिन आप एक्सटेंड करके जो एक्सटर्नल रैम है, वर्चुअल रैम है, उसे बढ़ा के चार जी बी कर दिया। जब smartphone आप लेंगे, उसको अपडेट करेंगे तो वहाँ पे चार जी बी प्लस हो जाएगा। अगर आठ जी बी का लिया तो आठ जी बी प्लस चार जी बी, बारह जी बी रैम हो जाएगा। अब आइए बात करते हैं तीसरे मोबाइल की। तो दूसरे मोबाइल की, दूसरे मोबाइल में आपको पोको आपको मिल जाएगा। पोको जो है एक्स प्रो जो मोबाइल है वो भी अच्छा मोबाइल है, जो आपको ऑनलाइन में आपको मिलेगा, ऑफलाइन में नहीं मिलता है। ऑनलाइन प्रोडक्ट जो है वो आपको भरोसा करके लेना पड़ेगा। अगर ऑफलाइन लेते हैं तो आपको भरोसा करने की उतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अगर आप रिव्यू देख लिए उसके बाद आंख बंद करके आप ले सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे रिटर्न वगैरह करने की या रिप्लेसमेंट वगैरह करने की झंझट नहीं रहता। आप आसानी से जाइए, आपका रिप्लेस हो जाएगा, या फिर उसको रिपेयर करने की सेंटर, सर्विस सेंटर बहुत सारे हैं। वैसे तो ऑनलाइन में भी अब ये सिस्टम दे दिया गया है। ऑनलाइन में अगर आप लेते हैं, जैसे फ्लिपकार्ट पे आप लिए, तो वहाँ पे पहले ही ओपन बॉक्स डिलीवरी वाला सिस्टम अब दे दिया गया है। यानी आपके पास जब प्रोडक्ट आएगा तो आप अच्छे से चेक कर लेना, और उसके बाद जो है देखने के बाद ही आप वहाँ पे ओटीपी का जो है बंदे को, डिलीवरी बॉय को देना है, और एक बार ओटीपी दे दिए तो फिर जो है आपका उसका जो है कोई जो है रिटर्न करने का कोई दूसरा ऑप्शन नहीं मिलेगा। वहीं पे पहली बार चेक कर लेना कि प्रोडक्ट आपका है या नहीं है, और जो फ़ोन मंगाया वही फ़ोन है या कोई दूसरा फ़ोन है, कलर वगैरह जो भी है, स्क्रैच वगैरह चेक कर लेना वहाँ पे। और उसके बाद जो है ओपन डिलीवरी का यही बात है, आप चेक कर लो अच्छे से, उसके बाद जो है प्रोडक्ट ले लो। अगर नहीं समझ में आ रहा प्रोडक्ट अच्छा नहीं है दिया गया है, तो आप उसे वहीं का वहीं रिटर्न कर दो। रिटर्न करने की दोबारा झंझट ही नहीं रहेगा। इसलिए कंपनी साफ साफ कह दिया कि ओपन डिलीवरी हम करेंगे, जो प्रोडक्ट है कस्टमर को अच्छे लगे तो वो लेगा, और नहीं तो जब का जब भी उसे रिटर्न कर दिया जाएगा। इसलिए ओपन डिलीवरी का जो ऑप्शन दिया गया है, यानी कि ओपन बॉक्स डिलीवरी जो है अब अमेज़न वाले भी लाने वाले हैं, और कई प्रोडक्ट में तो अमेज़न वाले जो महंगा प्रोडक्ट हैं उसमें ला चुके हैं। और अगर पाँच हज़ार से आठ हज़ार तक आप अगर लेते हैं तो मैक्सिमम आपको ओपन बॉक्स ही दिया जाता है। तो आइए जानते हैं पोको आपको पोको का जो एक्स प्रो है, X pro, Poco X four pro जो फ़ोन है वो आपको अट्ठारह हज़ार से लेकर के उन्नीस हज़ार के बीच में ऑफ़र, जब ऑफ़र आता है तो ऑफ़र के टाइम आप ले सकते हैं।
एक्स प्रो एक्स प्रो जो है।
थोड़ा सब्र कीजिए और ऑफ़र के टाइम में अठारह हज़ार में आपको मिल जाएगा। असल में ये फ़ोन बीस हज़ार का है और अठारह हज़ार में आपको जो है कभी-कभी ऑफ़र मिलता है तो वहाँ पे ले सकते हैं आप। अब आइए जानते हैं कि इसका जो जो कैमरा क्वालिटी है वो कैसा है, और इसका जो स्नैपड्रैगन का इसमें जो दिया गया है वो चिपसेट कैसा है। इससे सबसे पहले चिपसेट की बात करें, मैन तो चिपसेट ही होता है। इसका जो चिपसेट है वो स्नैपड्रैगन का दिया गया है, स्नैपड्रैगन का सिक्स और नाइन्टी सिक्स दिया है, सिक्स नाइन्टी सिक्स है। और इसमें एक और आता है सिक्स नाइन्टी फाइव, जो नाइन्टी फाइव और नाइन्टी सिक्स जो 5G चिपसेट है इसका, जो 5G है, ये ये चिपसेट 5G है, ये चिपसेट आपको 5G मिलेगा। और इसमें जो स्पीड है वो ज़बरदस्त स्पीड है। ऑनलाइन मैंने मंगाया था इसे, हमारे फ्रेंड के लिए अमेजन से मंगाया था मैंने इसे। पोको एक्स जो एक कस्टमर था जो बेच रहा था, सॉरी अमेजन से नहीं ओएलएक्स पे, जो तीन महीने हुआ था लिए हुए उसे, और जो है वापस क्या बोलते हैं उसको बेचना था, अर्जेंट पैसों की ज़रूरत थी, तो मैंने इसे मंगाया था अपने फ्रेंड के लिए। तो 5G और उसको चला के भी देखा मैंने, अच्छा चल रहा, अभी भी चल रहा। 5G जो है ये चिपसेट सिक्स नाइन्टी फाइव अच्छा चिपसेट है, जो स्पीड भी अच्छा है। हालांकि गेमिंग के लिए अच्छा नहीं है, आप गेमिंग के लिए अगर सोचेंगे कि नॉर्मल यूजेस के लिए अच्छा है, आप वीडियो डाउनलोड करना, जैसे यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, या फिर वीडियो डाउनलोड करना है, या फिर वीडियो एडिटिंग करना है, नॉर्मल नॉर्मल एडिटिंग, आप ज़्यादा ग्राफिक वाला एडिटिंग करना शुरू कर देंगे तो हैंग करना शुरू कर देगा ये, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा कैपेसिटी नहीं होता है सिक्स नाइन्टी फाइव में। अब उतना ज़्यादा बोलेंगे लोड लोड करना बोले तो नहीं होता। इसमें जो ऑक्टा कोर दिया गया है, ऑक्टा कोर आपको प्रोसेसर रहेगा, ऑक्टा यानी आठ कोर रहता है इसके अंदर, चार प्लस चार, दो बड़े दो दो चार छोटे रहते हैं, इस तरह से ओक्टा कोर दिया गया है। आजकल चिपसेट में भी अलग अलग तरह का जो है मूवमेंट चिपसेट में दिया गया है, यानी अगर चार है तो आठ की तरह काम करेगा, आठ है तो बारह की तरह काम करेगा। इस तरह से आपको पता होगा जब मोबाइल खरीदते हैं जो चिपसेट के बारे में अगर जानकारी ना हो तो हम आपको बताते हैं। उसके बाद आपके कैमरा की बात करें तो यही फ़ोन आपको 16 मेगापिक्सल यानी कि 18000 में आपको रेडमी का तेरह मेगापिक्सल का मिलता था, लेकिन यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको मिल जाएगा, फ्रंट फ्रंट कैमरा आपको मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें तो इसका जो कैमरा बैक कैमरा है वो आपको 50 मेगापिक्सल का आपको मिलेगा। 50 मेगापिक्सल, 50 मेगापिक्सल का बैक कैमरा आपको मिलेगा, एक चौंसठ मेगापिक्सल का दो कैमरा आपको मिलेगा, उसके बाद प्लस आठ मेगापिक्सल, यानी उसमें बैक कैमरा कुछ ज़्यादा काम का नहीं है। जो बैक कैमरा है वो मैक्सिमम पचास और चौंसठ ही मिलता है, अच्छा काम में आता है, या तो चौंसठ इस्तेमाल होता है या ये आठ मेगापिक्सल या टू मेगापिक्सल जो भी है वो तो इस्तेमाल ज़्यादा नहीं होता है। अब आगे बात करते हैं जो है ये दूसरी तो हो गई, अब तीसरी की बात करें हम तो तीसरा जो मोबाइल है आपको वीवो का जो आ रहा है Y seventy three, Y seventy three Vivo का, वीवो फ़ोन जो है वाई सेवेंटी थ्री जो है ये बहुत ही बेहतरीन मोबाइल है और मैंने इसे बहुत दिन से चला रखा है।
जो वीवो
आप देख सकते हैं कि ये मोबाइल वीवो वाई सेवेंटी थ्री का है और ये फ़ोन बहुत दिनों से चल रहा है हमारे पास। इसकी कैमरा क्वालिटी भी बहुत ज़बरदस्त है और बहुत दिनों से यूज़ कर रहा हूँ मैं इसको। आप देख सकते हैं ये वाई सेवेंटी थ्री है वीवो का और कैमरा क्वालिटी, और अभी तक ये फ़ोन हैंग नहीं हुआ। वीडियो एडिटिंग के लिए भी अच्छा है ये फ़ोन। इसका जो चिपसेट है हम आपको बताएं, इसका जो पहले चिपसेट की बात करें तो इसका जो चिपसेट है वो आपको स्नैपड्रैगन का ही जो है, सॉरी मीडियाटेक का, मीडियाटेक का आपको 96 मिलेगा। मीडियाटेक का डायमेंसिटी 96 रहता है वो आपको मिलेगा इसमें। और आपको फ्रंट कैमरा जो है आपको चौवालीस मेगापिक्सल बताया गया है इसमें, लेकिन चौवालीस मेगापिक्सल वैसा होता नहीं है, असल में सोलह मेगापिक्सल इसमें दिया गया है, बताता है चौवालीस मेगापिक्सल। कभी कभी कहीं कहीं इसमें मैंने देखा है, इसकी वेबसाइट पे भी एक बार बताया था, लेकिन इसमें असल में फ्रंट कैमरा जो है इसका फ्रंट कैमरा इसका सोलह एम पी है, सोलह मेगापिक्सल का कैमरा है और चौंसठ मेगापिक्सल प्लस आठ मेगापिक्सल प्लस टू मेगापिक्सल है इसका बैक कैमरा है। उसके बाद आपको अगर बैटरी की बात की जाए तो बैटरी इसका पाँच हज़ार मेगा एम एच की बैटरी है, एम एच की बैटरी है और ये तीन दिन तक तो आराम से जाता है। इसमें बैट अगर बैकअप अगर की बात की जाए तो तीन दिन तक, यानी अगर कंटिन्यू फिल्म देखते हैं तो मैक्सिमम एक दिन, और अगर आप सिर्फ कॉलिंग वगैरह करते हैं और सिर्फ गाना सुनते हैं तो उसके लिए आपको दो से तीन दिन आराम से जाएगा। अब आगे बात करते हैं आपको जो फ़ोन है वो आई क्यू में है, जो आई क्यू का आजकल नया मॉडल आया है आई क्यू का, जो ये ऐसे तो पुराना मॉडल हो गया, लेकिन ये जो फ़ोन है इसमें अपग्रेड करके वीवो में भी अपग्रेड फाइव जी मॉडल आ गया है।
क्यू है और इसमें
आई क्यू का फ़ोन है वो जेड है, जेड सेवन है, जो कि फाइव जी एक चिपसेट के साथ आया है, फाइव जी मोबाइल है ये। और ये मीडियाटेक डायमेंसिटी जो है नौ सौ बीस एम, इसका जो चिपसेट है C H I P chipset है वो मीडियाटेक डायमेंसिटी नौ सौ बीस यानी नाइन हंड्रेड ट्वेंटी का जो है ये चिपसेट आया है। और इसकी जो रैम है, रैम दो तरह का आता है, सिक्स और प्लस एट में आपको मिल जाएगा, यानी सिक्स वाला भी आपको मिल जाएगा, सिक्स और वन ट्वेंटी एट मिलेगा, और एक एट और प्लस टू fifty six, two fifty six का जो है आपको मिलेगा। उसके बाद इसकी बैटरी बैकअप और चार्जिंग की बात की जाए तो चौवालीस एम एच की जो स्पीड है, चार्जिंग की जो स्पीड है वो चौवालीस वाट का मिलेगा आपको चार्जर। और इसकी जो बैटरी एम एच है वो फोर्टी सिक्स एम एच की बैटरी है, जो कि बहुत ही अच्छा है। इसकी क्वालिटी हालांकि थोड़ा सा ज़्यादा देना चाहिए इसमें, लेकिन जो प्राइस है, प्राइस रेंज में अगर हम बात की जाए तो प्राइस रेंज में आपको अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको मिल जाता है। और इसकी जो कैमरा क्वालिटी हमने आपको पहले बताया, फ्रंट कैमरा जो है इसका चौंसठ, सॉरी फ्रंट कैमरा जो है इसका सोलह मेगापिक्सल का है फ्रंट कैमरा। और बैक कैमरा जो है इसका आपको चौंसठ मेगापिक्सल और प्लस तेरह मेगापिक्सल और plus two megapixel, plus two megapixel रहता है इसका कैमरा है। तो इसमें अलग-अलग जो है कैमरा क्वालिटी में अलग-अलग रहता है। ज़्यादातर इस्तेमाल होने वाले चौंसठ और थर्टीन मेगापिक्सल ही यूज़ होता है, उससे ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। अब आगे बढ़ते हैं, इसका जो रेडमी का, इसमें नेस्ले का जो एक और आया है, जो कि वन प्लस का एक और जो हम आपको बताते हैं, जो इसमें ही कंपटीशन में एक लॉन्च किया गया है, जो वन प्लस वाले ने लॉन्च किया है। सेम प्राइस में आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा सा हज़ार पाँच सौ रुपये बढ़ ऊपर नीचे होगा, लेकिन सेम प्राइस का रहता है, लेकिन कॉन्फ़िगरेशन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहेगा। इसका जो वन प्लस नॉर्ड है, वन, वन प्लस इसका जो नॉर्ड है, ये C E three, one plus Nord C E three जो है, ये आपको फाइव जी smartphone है, ये एक फाइव जी है, फाइव जी है, फाइव जी फ़ोन है, बिल्कुल सपोर्ट करता है, पूरे बैंड बैंडविड्थ सपोर्ट करता है, फाइव से लेकर के ट्वेल्व बैंड तक सपोर्ट करता है।
अब आइए जान।
अब आइए जानते हैं इसका, इसका जो चिपसेट है वो चिपसेट कैसा है। इसका जो चिपसेट है वो इसका जो चिपसेट है वो स्नैपड्रैगन का एस डी स्नैपड्रैगन आपको सिक्स नाइन्टी फाइव इसका भी दिया गया है, सिक्स नाइन्टी फाइव जो कि अच्छा है चिपसेट है, अभी काफ़ी चल रहा है। इसी सिक्स नाइन्टी फाइव वाले मोबाइल काफ़ी ज़्यादा मार्केट में आया है और सेल भी ज़्यादा है। भाई एक साल में दो करोड़ से अधिक फ़ोन बिके हैं, वो भी इंडिया में। खाली इंडिया की बात कर रहा हूँ, दो करोड़, दो करोड़ किसको बोलते हैं भाई, दो करोड़ फ़ोन जो है इंडिया में बिके हैं। अब आइए जानते हैं इसका दो क्वालिटी रहता है, एक सिक्स जी बी रैम के साथ आता है और one twenty eight G B आता है, एक एट जी बी और जो है जी बी और two fifty six G B, दो वेरिएंट में आता है ये, और एट जी बी और जो टू टू फिफ्टी सिक्स और six G B one twenty eight G B के स्टोरेज के साथ आता है। और इसका जो कैमरा है, कैमरा क्वालिटी आप देख सकते हैं, सोलह मेगापिक्सल ही इसका कैमरा दिया गया, फ्रंट कैमरा एम पी। और इसका जो बैक कैमरा है वो चौंसठ मेगापिक्सल है, सॉरी इसका जो बैक कैमरा है वो एक सौ आठ मेगापिक्सल है, एक सौ आठ मेगापिक्सल और प्लस टू मेगापिक्सल। और इसका जो फ्रंट कैमरा है ज़्यादातर एक सौ आठ मेगापिक्सल चलता है, लेकिन उतना ज़्यादा जो है ये लोग उससे ज़्यादा कोई काम नहीं आता, टू मेगापिक्सल, टू मेगापिक्सल ये सब देखे कोई फ़ायदा नहीं है। ज़्यादातर एक सौ आठ मेगापिक्सल, सोलह मेगापिक्सल ही यूज़ होता है, उतना बारीकी वाला यूज़ कोई भी नहीं करता है। तो आइए जानते हैं उसके बाद ये तो हो गया पाँचवा। उम्मीद करता हूँ वीडियो थोड़ा लंबा हुआ है, लेकिन जो है आपको समझ में आ गया होगा। तो टॉप फाइव जो है smartphone, इनमें से आप जो चाहें वो आप ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।